तो आगे आप, कैसे हो? दोस्तो आप नया फीचर लॉंच किया है, बहुत ही काम का फीचर है, लेकिन यह वीडियो देख लेने के बाद यह फीचर बहुत हो जाता है, तो यह फीचर यह है कि यह दि किसी को आप कोई photo वगेरा या video वगेरा भेजते हो तो वो disappear हो जाएगा एक बार देखने के बाद, या आपने भेज दिया, उसने देख लिया और दुबार ने देख सकता हो, पहले तो बताते हैं कि कैसे करते हैं, फिर बताते हैं कि ये कैसे नहीं होता है, तो दोस्तो ये वो, तो मेरा भ उनको ये select कर लिया, तो यहाँ पर आप ये one लिखा देख रहे हैं, यहाँ पर one लिखा देख रहे हैं, इस पर click करें आप, click, और ये अब आप one को on करके यदि इनको भेजेंगे, तो ये किवल एक बार दिखेगा, ठीक है, तो ये जहाँ पर गया है, वो ये है, आ गया, आ किया, आ गया, ठीक है, अब मैं इसको click करता हूँ, अरे होजा सूसरे, ये download हो रहा है, ये कह रहा है कि ये photo केवल एक बार देखने के लिए set किया है, हाँ, हाँ, पता है, मैं बाप को मस सिखा, ये दिख गये photo, ठीक है, और अगर मैं इसको back कर दूँ, और दुबारे तो देखा आपने ये WhatsApp का feature की सामने वाले को आप media भेजो, photo भेज दो, video भेज दो, तो वो एक बार देखेगा, और वो फिर delete हो जाएगा, देखा जाए तो ये feature, feature नहीं है, फटीचर है, अरे ये सामने वाला screenshot ले लेगा, screen recording कर लेगा, यदि तुम लोगों ने इतनी मेहनत करके, ये feature launch किया है, तो screen recording, screenshot भी तो बंद कर दो, incognito mode में नहीं होता, कही सारी application, website में नहीं होता, तो ये भी तो साथ में launch करो, वरना इसका क्या logic है, तो जिस जिसको ये नहीं पता कि screenshot भी ले लेंगे, या ऐसा कुछ कर लेंगे, तो उनके लिए तो बहुत बढ़िया है, लेकिन जातर लोगों को क्या सब को ही पता है कि screenshot ले सकते हैं, तो WhatsApp के इस feature के लिए में बस एक ही बात कहरा चाहूँगा, आथो!